Namskar doston, स्वागत है आपका TechnoDefenseUpdate पे। तो दोस्तों, जैसा कि कुछ दिन पहले ही Project Ganga सामने आया था, जिसमें बताया गया था कि भारत खुद से एक जेट इंजन के ऊपर काम कर रहा है, जिसके तहत भारत की जी टी आर ई एक नए और साथ में 125 किलोन्यूटन थ्रस्ट वाले इंजन को बना रही है। तो क्या आज के समय में जहां पर भारत को तीन तीन फाइटर जेट के ऊपर काम करना है, जिनको लगभग साढ़े तीन सौ से लेकर के 400 के नंबर में अपने बेड़े में शामिल करना है और इनके लिए हमें लगभग 800 से ज़्यादा जो फाइटर जेट के इंजन होते हैं उनकी आवश्यकता पड़ने वाली है। तो क्या ऐसे में भारत इतने सारे इंजन्स को इंपोर्ट कर सकता है और हमें ये जो इंजन की टेक्नोलॉजी है ये 2030 तक चाहिए, तो ऐसे में भारत के लिए कौन सी चॉइस ज़्यादा बेटर रहेगी? क्या हमें Rolls Royce के साथ मिलकर के एक जो जेट इंजन है उसे बनाना चाहिए या फिर खुद से Project Ganga के तहत एक फाइटर जेट के इंजन को बनाना चाहिए? तो दोस्तों, इस वीडियो में हम अलग-अलग पॉइंट्स को डिस्कस करेंगे, तो चलिए अब हम जान लेते हैं। तो दोस्तों, सबसे पहला जो पॉइंट है वो है टाइमलाइन। तो देखिए दोस्तों, एक जेट इंजन को बनाने में कई बार सालों या फिर दशकों तक का जो समय है वो लग जाता है। इसका एग्जाम्पल आप चीन से ले लीजिए। तो दोस्तों, जो चीन है वो एक लंबे समय से जो जेट इंजन है उसको बनाने की कोशिश कर रहा है और इसके लिए वो कॉपी और साथ में जो टेक्नोलॉजी है उसको चुराने जैसे जो रास्ते हैं उनका सहारा भी ले रहे हैं, जिससे जो चीन का टाइम है वो यहाँ पर बचना चाहिए और उनको एक जल्दी जो जेट इंजन है वो मिलना चाहिए। लेकिन इस सब के बाद भी चीन आज की तारीख में एक इंटरनेशनल स्टैंडर्ड को मैच करने लायक एक क्वालिटी और साथ में रिलायबल इंजन को नहीं बना सका है और चीन को लगभग आज 30 से लेकर के 35 साल हो गए हैं एक जेट इंजन को बनाने को लेकर के स्ट्रगल करते हुए। वहीं पर जिस देश को टेक्नोलॉजी में आज की तारीख में भी सबसे ज़्यादा एडवांस माना जाता है यानी कि जापान, तो उसको भी लगभग 25 साल के बाद सफलता मिली है। उन्होंने सबसे पहले एक्स एफ नाइन इंजन के छोटे-छोटे और साथ में अलग-अलग वेरिएंट को तैयार किया, उनके ऊपर टेस्ट किए, ट्रायल्स किए। तो ये जो शुरुआत है ये जापान ने 1995 से की थी और जापान को अब 25 साल के बाद जो सफलता है वो मिली है। लेकिन अभी भी इस इंजन की जो मैन्युफैक्चरिंग है वो शुरू नहीं हुई है और ना ही अभी इसे किसी फाइटर जेट में इंटीग्रेट किया है। तो तेजस एम के टू, एम का और twin engine deck based fighter jet को देखते हुए भारत के पास जो समय है वो काफ़ी ज़्यादा कम है और ख़ुद से एक जेट इंजन को बनाने में भारत को कितना समय लगेगा ये कहीं पर भी फिक्स नहीं है और ना ही पता है कि कितनी ज़्यादा टाइमलाइन इसकी खींच सकती है। और लगातार बढ़ते टाइम की वजह से इस प्रोजेक्ट की जो कॉस्ट है वो भी यहाँ पर बढ़ती जाएगी, जबकि हमें 2030 तक एक जेट इंजन को रेडी करना पड़ेगा, तभी हमारी जो रिक्वायरमेंट है वो फुलफिल होगी।
और Project Ganga के तहत एक जेट इंजन को 2030 तक बनाना ये पॉसिबल नहीं है। तो इसके अलावा अगर आप दूसरे फैक्टर को देखते हैं जहां पर DRDO और साथ में Rolls Royce शामिल रहेगी, तो वे लगभग सात साल में एक नए जेट इंजन को बना करके तैयार कर सकते हैं, जो कि काफ़ी ज़्यादा एडवांस होगा, कम फ्यूल को कंज्यूम करेगा, ज़्यादा रिलायबल होगा और ये 2030 तक बन करके तैयार हो जाएगा। और हमारे जितने भी प्रोजेक्ट है उनकी टाइमलाइन को ये मैच करेगा, यानी कि एमका या फिर जो उस समय तेजस एम के टू और twin engine deck based fighter jet है उसमें भी हम इसको लगा सकेंगे। तो 2030 तक हमारे पास एक प्रॉपर जो जेट इंजन है वो इस जॉइंट वेंचर के तहत हो सकता है। तो इसके अलावा अगर हम सेकंड पॉइंट की बात करें तो वो है टेक्नोलॉजी। तो देखिए दोस्तों, अगर हम Project Ganga के तहत एक फाइटर जेट के इंजन को बनाते हैं जो कि लगभग 125 किलोन्यूटन थ्रस्ट वाला इंजन होगा, तो रिपोर्ट किया गया है कि वो एक Russian A L thirty one engine पर बेस्ड होगा, जिसे हम सुखोई थर्टी एम के आई में इस्तेमाल करते हैं। तो या तो वो jet engine A L thirty one की एक फेयर रिवर्स इंजीनियरिंग होगा या फिर उसे ट्रांसफ़र ऑफ टेक्नोलॉजी के तहत बनाया जाएगा। तो जो रशियन इंजन की लाइफ है वो 3500 से लेकर के 4000 घंटे तक होती है और फाइटर जेट की लाइफ में दो बार जो इंजन है उसको बदलना पड़ता है। और जो रशियन टेक्नोलॉजी है अब वो कहीं ना कहीं मिसाइल और साथ में एयर डिफेंस सिस्टम की फील्ड को अगर आप छोड़ दे तो वो पश्चिमी जो वेपन्स है उनसे कंप्लीट नहीं कर पा रहे हैं। उनमें जो पश्चिमी देशों के वेपन है उनके मुकाबले या तो क्वालिटी इशू आ रहा है या फिर जो मेंटेनेंस और साथ में जो सर्विस लाइफ है उसको लेकर के जो इशू है वो आने लगा है। तो वहीं पर अगर आप वेस्टर्न इंजन्स को देखते हैं तो वे रशियन इंजन से कहीं ज़्यादा सेफ है, कहीं ज़्यादा रिलायबल है। चाहे उसमें आप फ्रेंच इंजन को ले लीजिए, ब्रिटिश इंजन को ले लीजिए या फिर जो अमेरिकन इंजन्स है उनको ले लीजिए, इनकी जो सर्विस लाइफ है वो भी काफ़ी ज़्यादा होती है। ये कम फ्यूल को कंज्यूम करते हैं, कम हीट को जनरेट करते हैं और टेक्नोलॉजी में भी काफ़ी ज़्यादा रशियन इंजन से एडवांस होते हैं। तो यहाँ पर भी ए एल थर्टी वन पर बेस्ड इंजन बनाने के बजाय हमें यूके के साथ जाना चाहिए, क्योंकि यूके के साथ जाने से एक एडवांस और साथ में रिलायबल इंजन मिलेगा और इसके साथ फुल ट्रांसफ़र ऑफ टेक्नोलॉजी भी मिलेगी और इसके अलावा जो आईपी राइट्स हैं वे भी भारत को मिलेंगे, जिसके तहत हम अपने अलग-अलग फाइटर जेट की अलग-अलग रिक्वायरमेंट को देखते हुए उस इंजन के जो अलग-अलग वेरिएंट्स हैं उनको तैयार कर सकते हैं। तो इसके अलावा भी अगर हम बात करें अब थर्ड पॉइंट की तो वो है कॉस्ट। तो देखिए दोस्तों, कॉस्ट यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा पहले से एक बड़ा इशू भारत के लिए रहा है। तो पहले भारत फ्रांस के साथ जेट इंजन को बनाने वाला था, लेकिन जो फ्रेंच सैफरन कंपनी है वो लगभग 6 बिलियन से लेकर के 7 बिलियन यूएस डॉलर को मांग रही थी, जो कि यूके द्वारा मांगी गई कॉस्ट से काफ़ी ज़्यादा था। तो वहीं पर अगर आप यूके को देखते हैं तो उन्होंने लगभग 4 से लेकर के 5 बिलियन यूएस डॉलर इन्वेस्ट करने को बोला है और उस इंजन को वे भारत में ही टेस्ट करेंगे, भारत में ही उस इंजन को बनाएंगे।
और भारत में ही उसके काफ़ी सारे पार्ट्स और साथ में हमारी जो कंपनियां हैं उनको उसका हिस्सा बनने का मौका मिलेगा। तो दोस्तों इसके तहत जो एक यूके से स्पेशल टीम है वो भारत में ही आएगी। तो यहाँ पर खुद से इंजन बनाना, जहाँ उसकी जो टाइमलाइन है वो भी फिक्स नहीं है और कोई गारंटी भी नहीं है कि हम उसमें सफल होंगे या फिर नहीं होंगे। और इसके अलावा वो ए एल थर्टी वन पर बेस्ड होगा, तो ऐसे में सेफ्टी और मेंटेनेंस से रिलेटेड क्या इशू होंगे ये भी यहाँ पर फिक्स नहीं है। तो इस सबसे इसकी जो डेवलपमेंट कॉस्ट है वो भी फिक्स नहीं होगी और वो लगातार बढ़ती जाएगी। तो देखिए दोस्तों, खुद से इंजन डेवलप करना ये काफ़ी ज़्यादा अच्छा स्टेप है, लेकिन लगातार टू फ्रंट का जो वॉर है उसका खतरा भारत के लिए बढ़ता जा रहा है और ऐसे में हमें एक बड़े नंबर में जो फाइटर जेट है उनको शामिल करना पड़ेगा। तो इस सब के लिए हमें खुद से जो जेट इंजन है उसको बनाने की बजाय जो यूके है उसके साथ जॉइंट वेंचर करना चाहिए, क्योंकि उसके तहत हमें पता है कि हमें 2030 तक जो जेट इंजन है वो मिल जाएगा। और अगर ये जो स्टेप है ये लगभग सन 2000 या फिर सन 2010 में उठाया जाता तो ये भारत के लिए आज की तारीख में काफ़ी ज़्यादा बेटर स्टेप होता। तो दोस्तों इसके बजाय जो टाइम है वो भारत के पास काफ़ी ज़्यादा कम है, तो इस सबको देखते हुए तो सही इन्वेस्टमेंट के साथ अगर हमको कोई देश अपनी जो प्राइम टेक्नोलॉजी है वो दे रहा है तो इसमें विदेशी पार्टनर के साथ जॉइंट वेंचर करने में कोई ना तो बुराई है और ना ही इसमें कोई स्वाभिमान वाली बात है। तो अगर ये जो डील है ये साइन की जाती है तो ये भारत और साथ में यूके की जो Rolls Royce है इन दोनों के लिए यहाँ पर विन विन सिचुएशन होगी, क्योंकि भारत को जो इंजन की टेक्नोलॉजी है वो मिल जाएगी, जिसके लिए भारत एक लंबे समय से जो स्ट्रगल है वो करता आया है। यूके की जो Rolls Royce है वो लगातार घाटे में जा रहे हैं, तो उनको ऐसे में जो फंड है वो यहाँ से जो है मिल जाएंगे। तो दोस्तों ओवरऑल आप सबका इसके ऊपर क्या कहना है? ऐसा नहीं है कि मैं विदेशी जो कंपनियां हैं उनको सपोर्ट करता हूँ, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। तो जस्ट जो हमारे इंटरेस्ट है उसको देखते हुए मैंने ये सब पॉइंट्स को आपके सामने रखा है। तो बाकी तो आप सबको इसके ऊपर क्या लगता है कमेंट सेक्शन में बताइएगा। साथ में वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा ताकि आपको ऐसी ही डिफेंस से रिलेटेड और साथ में दूसरे अगर किसी टॉपिक के ऊपर आप वीडियो चाहते हैं तो वो मिलती रहे। तो चलिए दोस्तों आज की इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय, जय हिंद।